Hello students, welcome to N G classes. आज हम लोग पढ़ेंगे कक्षा नवी की पुस्तक हिंदी क्षितिज भाग एक गद्य खंड से अध्याय तीन, Upbhoktavad Ki SanskritiSummryKshitij-1 पाठ का सारांश। Upbhoktavad Ki संस्कृति यह श्यामाचरण दुबे जी का निबंध है। तो लेखक इसमें क्या बताया है कि Upbhoktavad Ki संस्कृति निबंध बाजार की गिरफ्त में आ रहे हैं, समाज की वास्तविकता को प्रस्तुत करता है। लेखक का मानना है कि हम विज्ञापन की चमक दमक के कारण वस्तुओं के पीछे भाग रहे हैं। हमारी निगाहें गुणवत्ता पर नहीं है। संपन्न और अभिजन वर्ग द्वारा प्रदर्शनपूर्ण जीवन शैली अपनाई जा रही है, जिसे सामान्य जन भी ललचाई निगाहों से देखते हैं। यह सभ्यता के विकास की चिंताजनक बात है, जिसे उपभोक्तावाद ने परोसा है। लेखक की यह बात महत्वपूर्ण है कि जैसे जैसे यह दिखावे की संस्कृति फैलेगी, सामाजिक अशांति और विषमता भी बढ़ेगी। तो लेखक इस पाठ में विस्तृत क्या बताएँ, देखिए। लेखक ने इस पाठ में लेखक ने इस पाठ में उपभोक्तावाद के बारे में बताया है। उनके अनुसार सब कुछ बदल रहा है, दिन प्रतिदिन सब कुछ क्या हो रहा है, आधुनिक हो रहा है। नई जीवन शैली आम व्यक्ति पर हावी होती जा रही है। अब उपभोग भोग ही सुख बन गया है। बाजार विलासिता की सामग्रियों से भरा पड़ा है। एक से बढ़कर एक टूथपेस्ट बाजार में उपलब्ध हैं। कोई दांतों को मोतियों जैसा बनाने वाले, कोई मसूड़ों को मजबूत रखता है, तो कोई वनस्पति और खनिज तत्वों द्वारा निर्मित है। उन्हीं के अनुसार रंग और सफाई की क्षमता वाले ब्रश भी बाजार में मौजूद हैं। सेम ब्रांड के क्या हैं, चीज़ें मौजूद हैं। पल भर में मुंह की दुर्गंध दूर करने वाले माउथ वॉश भी उपस्थित हैं। सौंदर्य प्रसाधन में तो हर माह नए नए उत्पाद जुड़ जाते हैं। अगर एक साबुन को ही देखें तो ऐसे साबुन उपलब्ध हैं जो तरोताज़ा कर दे। शुद्ध गंगा जल से निर्मित और कोई तो सीने स्टार्च की खूबसूरती का राज भी है। महिलाओं की ड्रेसिंग टेबल पर तीस तीस हजार आराम से मिल जाती है। वस्तुओं और परिधानों की दुनिया से शहरों में जगह जगह बुटीक खुल गए हैं। अलग अलग ब्रांडों के नई डिजाइन के कपड़े आ गए हैं। घड़ियां अब सिर्फ समय देखने के लिए नहीं, बल्कि प्रतिष्ठा को प्रतिष्ठा को बढ़ाने के रूप में पहनी जाती हैं। संगीत आए ना, संगीत आए या न पर म्यूजिक सिस्टम बड़ा होना चाहिए, हाई फाई होना चाहिए, भले ही बजाने ना आए, गाने बजाने आए चाहे नहीं आए, लेकिन बड़े होने चाहिए। कंप्यूटर को दिखावे के लिए खरीदा जा रहा है, चाहे चलाने आए चाहे नहीं आए, लेकिन उनके पास कंप्यूटर होना चाहिए। प्रतिष्ठा के नाम पर शादी विवाह पांच सितारा होटलों में बुक होते हैं। कितने प्रतिष्ठा के सम्मान में शादी विवाह पांच सितारा होटलों में बुक होता है। यदि आपका कोई सगा संबंधी या पड़ोसी अच्छे होटल में शादी कर दिया तो हम देखी देखा पहले घर पे करते थे, लेकिन अब कहाँ करेंगे, पांच सितारा होटल में बुक करेंगे। इलाज करवाने के लिए पांच सितारा हॉस्पिटलों में जाया जाता है। महंगे से महंगा हॉस्पिटल जैसे गुरुग्राम में मेदांता है और बड़े बड़े हॉस्पिटल हैं। शिक्षा के लिए पांच सितारा स्कूल मौजूद हैं। मॉडर्न स्कूल में बड़े बड़े महंगे स्कूलों में एडमिशन हो रहा है। कुछ दिनों में कॉलेज और यूनिवर्सिटी भी बन जाएंगे। अमेरिका और यूरोप में मरने के पहले ही अंतिम संस्कार के बाद का विश्राम का प्रबंध कर लिया जाता है। यह भारत में तो नहीं होता पर भविष्य में होने लग जाएगा। हमारी परंपराओं का अवमूल्यन हुआ है, आस्था का क्षरण हुआ है, हमारी मानसिकता में गिरावट आ रही है, हमारी सीमित संसाधनों का घोर अपव्यय हो रहा है। आलू चिप्स और पिज्ज़ा खाकर कोई भला स्वस्थ कैसे रह सकता है? मतलब हमको क्या खाना चाहिए, हेल्दी फूड। लेकिन आजकल के जो युवा हैं, आधुनिकता है, वो लोग क्या खा रहे हैं, जंक फूड खा रहे हैं। इससे सेहत क्या हो रहा है, खराब हो रहा है। सामाजिक सरोकार में कमी आ रही है, व्यक्तिगत केंद्रता बढ़ रही है और स्वार्थ परमार्थ पर हावी हो रहा है। गांधी जी के अनुसार हमें अपने आदर्शों पर टिके रहते हुए स्वस्थ बदलाव को अपनाना है। उपभोक्ता संस्कृति भविष्य के लिए एक बड़ा खतरा साबित होने वाला है। हमें बाजारवाद के जाल में नहीं फंसना है। बाजार में जाना है तो हमको मन खाली नहीं रखना है, भले आपका जेब खाली है लेकिन मन नहीं खाली रखना। और यदि आपका जेब खाली है और मन भरा है तो आप बाजारवाद के जाल में फंस जाएंगे, आपके अंदर घृणा, ईर्ष्या, नफरत आ जाएगी और आप गलत मार्ग चुनने के लिए विवश हो जाएंगे। तो यदि यह था आपका Upbhoktavad Ki SanskritiSummryKshitij-1 पाठ का सारांश। और आगे हम क्या पढ़ाएंगे आपको, इसका क्वेश्चन आंसर। धन्यवाद।